अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। इस वीडियो में हम लोग Introduction to textile के बारे में पढ़ेंगे। अब ज़रा गौर से समझिएगा क्योंकि इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को बहुत कंसाइज करके मैं इस वीडियो में समझाऊंगा। ओवरव्यू ऑफ textile के बारे में हम लोग इस लेक्चर में समझेंगे, ठीक है। textile के बारे में पढ़ने से पहले हमें आइडिया होना चाहिए कि textile इटसेल्फ है क्या, ठीक है। तो textile की लिटरल मीनिंग होती है वोवन फैब्रिक। आपने देखा होगा इस तरह के फैब्रिक जिसमें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल सेट ऑफ यार्न से पूरा फैब्रिक बना होता है, उसे हम textile कहते हैं। लेकिन आजकल के आजकल के दौर के हिसाब से textile हम निटेड फैब्रिक्स को भी कह रहे होते हैं, रोप्स को भी कह रहे होते हैं, यार्न्स को भी कह रहे होते हैं। तो मतलब आजकल के दौर में textile की डेफिनेशन एक बहुत ब्रॉड वे में कंसिडर की जा रही होती है, ठीक है। तो आजकल के दौर के हिसाब से जो textile की डेफिनेशन बनती है, anything that is made by fibre is called textile, ठीक है। अब इन दी एंड हमारा जो ज़्यादातर textile प्रोडक्ट से पाला पड़ता है, हमें सबसे पहली चीज़ दिमाग में आ रही होती है कि किसी ना किसी गारमेंट की बात हो रही है। लेकिन गारमेंट की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो उसके फिनिश फैब्रिक पर डिपेंड करती हैं। फिनिश फैब्रिक की प्रॉपर्टीज़ उसके रॉ फैब्रिक पर डिपेंड करती हैं, उसके यार्न पर डिपेंड करती हैं, उसके फाइबर्स पे, और इन दी एंड उसके पॉलीमर या उसके मोनोमर पर डिपेंड कर रही होती हैं। तो बिल्कुल बेसिक यूनिट से हम लोग स्टार्ट लेंगे। ओवरऑल कौन-कौन से प्रोसेस से हम डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट को किसी और प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर रहे होते हैं, ये भी समझेंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो हमें पता होना चाहिए कि मोनोमर क्या होता है। मोनोमर बेसिकली कोई भी स्मॉल मॉलिक्यूल्स मोनोमर कहलाएंगे, लेकिन किसी भी मोनोमर से textile प्रोडक्ट नहीं बनाया जा सकता क्योंकि मोनोमर्स के अंदर, स्मॉल मॉलिक्यूल्स के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। जब हम उसको कन्वर्ट करते हैं लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल्स के अंदर तो उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी इंट्रोड्यूस हो जाती है। जैसा कि आप लोगों को पता है textile मटेरियल में फ्लेक्सिबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है, लिहाजा हम लोग मोनोमर से सबसे पहले क्या बनाते हैं, लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल्स, जिन्हें हम पॉलीमर कह रहे होते हैं। उन पॉलीमर्स से हम लोग फाइबर बना रहे होते हैं, ठीक है। मोनोमर से पॉलीमर में कन्वर्जन का प्रोसेस पॉलीमराइजेशन कहलाता है। ये एडिशन भी हो सकता है, कंडेंसेशन भी हो सकता है। आसान अल्फाज में जो ज़ाहिर है साइंसेस के स्टूडेंट्स नहीं हैं उनके लिए याद रखिएगा कि अगर पॉलीमराइजेशन के दौरान बाय प्रोडक्ट बन रहा है तो वो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होगी, अगर बाय प्रोडक्ट नहीं बन रहा तो एडिशन पॉलीमराइजेशन होगी, ये याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन मोनोमर से पॉलीमर में कन्वर्जन पॉलीमराइजेशन कहलाती है। खैर, पॉलीमर से फिर हमने बनाना है फाइबर। अब जो फाइबर बनाने का प्रोसेस है उसे हम कहते हैं फाइबर फॉर्मेशन। याद रखिएगा यहाँ पे मैं नेचुरल फाइबर्स की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि नेचुरल फाइबर्स हमें बने बनाए मिलते हैं। हम यहाँ पे मैन मेड फाइबर्स की बात कर रहे हैं। मैन मेड फाइबर्स को बनाने की क्या टेक्निक्स होती हैं, हमारे पास मेल्ट स्पिनिंग टेक्निक है, ड्राई स्पिनिंग टेक्निक है और वेट स्पिनिंग टेक्निक है। जैसे जैसे हम लोग आगे जाएंगे इसे डिटेल में समझेंगे। खैर, फाइबर हमने बना लिया, लेकिन फाइबर होता क्या है, उसको हम डिफाइन कैसे करते हैं, इस चीज़ के बारे में भी समझें। Any hair like substance is called fibre. Her hair जैसी चीज़ क्या कहलाती है, फाइबर कहलाती है, ठीक है।
उस फाइबर से जब हम यार्न बना रहे होते हैं तो उस प्रोसेस को, यार्न फॉर्मेशन के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्पिनिंग कहते हैं। बहुत सारे डिफरेंट टाइप के स्पिनिंग प्रोसेसेस हैं, लेकिन यहाँ शॉर्ट स्टेपल फाइबर की स्पिनिंग के हम लोग ज़्यादातर तीन मेन प्रोसेस को इस कोर्स में डिटेल में थोड़ा पढ़ेंगे, ठीक है, जिसमें हमारे पास रिंग स्पिनिंग आ जाएगी, रोटर स्पिनिंग और वोर्टेक्स स्पिनिंग आ जाएगी। ज़ाहिर है यार्न हमारे पास क्या चीज़ होती है, यार्न की डेफिनेशन को भी समझ लेते हैं। Any continuous strand of fibres with sufficient strength, उसे हम यार्न कहेंगे, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर ट्विस्ट हो या ना हो, ठीक है। एक्चुअल चीज़ क्या है कि उसके अंदर एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ स्ट्रेंथ होनी चाहिए जो कि रिक्वायर्ड है, और वो कंटिन्यूस स्ट्रैंड होनी चाहिए, ठीक है। अब ज़ाहिर है यार्न से हमने क्या बनाना है, then we have to convert then that yarn into a fabric. जो हम फैब्रिक मशीन पे प्रिपेयर कर रहे होते हैं वो बिल्कुल रॉ फैब्रिक होता है, वो इतना खूबसूरत नहीं होता दिखने में, इसीलिए हम उस रॉ फैब्रिक को ग्रे फैब्रिक भी कह रहे होते हैं, ठीक है। फैब्रिक बनाने के कितने तरीके हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं, जिसमें से चार मेथड मैंने यहाँ पर लिखे हैं। एक वुवन फैब्रिक होता है जिसके अंदर आपको ये स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, vertical horizontal set of yarn को इंटरलेस कराने से हम वुवन फैब्रिक बनाते हैं। ब्रेडेड फैब्रिक में भी इंटरलेसमेंट होती है, लेकिन वहाँ पर अलोंग डायगनल इंटरलेसमेंट कराई जाती है। अगर मैं यार्न से, अ, इंटरलूपिंग और इंटरमैशिंग के थ्रू फैब्रिक बना रहा हूँ तो वो निटेड फैब्रिक कहलाएगा। लेकिन अगर मुझे यार्न की ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली फाइबर को ही फैब्रिक में कन्वर्ट कर रहा हूँ, तो वो क्या कहलाएगा, नॉन वोवन फैब्रिक। तो कॉमन सेंस का सवाल है कि इन चारों में सबसे ज़्यादा चीपेस्ट कौन सा प्रोसेस होगा? तो दिमाग यही कहता है कि भाई ज़ाहिर है यार्न manufacturing का प्रोसेस नहीं हो रहा तो उस प्रोसेस की कॉस्ट बच जाएगी, मतलब नॉन वोवन फैब्रिक जो है हमारे पास चीपेस्ट फैब्रिक्स होते हैं, ठीक है। अच्छा, ग्रे फैब्रिक मतलब आसान अल्फाज में फैब्रिक की डेफिनेशन को भी हम यहाँ पे समझ लेते हैं। Any sheet of fibres with sufficient strength. देखें यहाँ फैब्रिक की डेफिनेशन में मैंने यार्न का जिक्र नहीं किया है ताकि नॉन वुवन फैब्रिक को भी मैं इस डेफिनेशन में इंक्लूड कर सकूँ, ठीक है। यार्न होगा तब भी जाहिर है वो शीट के अंदर फाइबर्स तो मौजूद है ना, ठीक है। तो sheet of fibres with sufficient strength is called fabric. अब वो जो रॉ फैब्रिक था जो दिखने में इतना खूबसूरत नहीं था, उसको ज़्यादा प्राइस में तो बेचा नहीं जा सकता, तो उसकी खूबसूरती बढ़ाएंगे हम ताकि उसकी प्राइस भी बढ़ा सकें, उसको ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन भी उससे गेन कर सकें, ठीक है। तो उसके लिए हम उस पर डिफरेंट प्रोसेस कर रहे होते हैं। उसके ऊपर मेनली खूबसूरती बढ़ाने के लिए डाइंग और प्रिंटिंग का प्रोसेस किया जा रहा होता है, और उसके अंदर डिफरेंट फंक्शनल प्रॉपर्टीज़ ऐड करने के लिए, उसके एस्थेटिक्स, हैंड फील या उसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज करने के लिए हम उसके ऊपर फिनिशेस अप्लाई करते हैं। लेकिन इशू क्या है कि ये तीनों के तीनों प्रोसेस सही से नहीं हो पा रहे होते हैं, क्योंकि रॉ फैब्रिक में हमारे पास डिफरेंट तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं जिसकी वजह से ना वो सही से डाई हो सकता है, ना प्रिंट हो सकता है, ना फिनिश हो सकता है।
अब उन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए हम इनसे पहले एक और प्रोसेस करते हैं जिसे हम कहते हैं प्री ट्रीटमेंट। उस प्री ट्रीटमेंट के प्रोसेस में हम फैब्रिक को रेडी कर रहे होते हैं डाइंग, प्रिंटिंग और फिनिशिंग के लिए, ताकि during the process of dyeing, printing and finishing किसी तरह का कोई इशू ना आ जाए, ठीक है। इन प्रोसेस को अच्छे तरीके से करने के लिए हम लोग प्री ट्रीटमेंट करते हैं, फैब्रिक को रेडी करते हैं। कलेक्टिवली ये चारों के चारों केमिकल प्रोसेस क्या कहलाते हैं, वेट प्रोसेसिंग कहलाता है। कलेक्टिवली इसको वेट प्रोसेसिंग कह रहे हैं क्योंकि ऑब्वियस सी बात है केमिकल्स को फैब्रिक में पेनिट्रेट कराने के लिए मीडियम चाहिए, केमिकल खुद से उड़ के तो फैब्रिक में जाएगा नहीं, ठीक है। तो वो मीडियम प्रोवाइड करने के लिए, डिफ्यूजन के लिए वो मीडियम प्रोवाइड करने के लिए हम ज़्यादातर पानी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो वेट प्रोसेसिंग इसी वजह से हम इसको कह रहे हैं। प्री ट्रीटमेंट की डेफिनेशन तो हो गई क्लियर। डाइंग की डेफिनेशन क्या है, imparting colour throughout the substrate. किसी भी टेक्सटाइल प्रोडक्ट के ऊपर कलर इम्पार्ट करने को हम डाइंग कह रहे हैं, लेकिन अगर कलर किसी लोकलाइज्ड जगह के ऊपर इम्पार्ट किया जाए तो उसको हम क्या कहेंगे, प्रिंटिंग कहेंगे, ठीक है। और इसी तरीके से फिनिशिंग क्या होती है, फिनिशिंग के अंदर हम ऐसा प्रोसेस कर रहे होते हैं, चाहे वो मैकेनिकली करें या केमिकली करें, जिसके थ्रू फैब्रिक का एस्थेटिक्स चेंज हो जाए, हैंड फील चेंज हो जाए और उसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाए। इवन केमिकल प्रॉपर्टीज़ तक आप लोग चेंज कर सकते हैं। सपोज़ मेरे पास एक कंबस्टेबल फाइबर है, मैं उसको फ्लेम रिटार्डेंट बनाना चाह रहा हूँ कि उसमें आग ना लगे, तो वो मैं बना सकता हूँ केमिकल फिनिशेस के थ्रू। उसको वाटर प्रूफ कर सकते हैं, वाटर प्रूफ वाले को एक तरीके से हाइड्रोफिलिक बना सकते हैं हम, ताकि वो वाटर एब्जॉर्ब करे। एंटी स्टैटिक फिनिशेस अप्लाई कर सकते हैं ताकि स्टैटिक चार्ज ख़त्म हो जाए। डिफरेंट तरह के फिनिशेस हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल होते हैं। अब जो वेट प्रोसेसिंग के बाद हमें फैब्रिक मिल जाता है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होता है। अब उस फैब्रिक को मज़ीद और ज़्यादा वैल्यू एडेड बनाने के लिए हम क्या करते हैं, गारमेंट manufacturing करते हैं। ज़ाहिर है हम जब फैब्रिक से गारमेंट बना लेंगे तो हमारे पास और ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन केटर करने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। क्योंकि जितना ज़्यादा हम इस वैल्यू एडेड प्रोसेस में आगे की तरफ जा रहे होते हैं, हमारे पास नंबर ऑफ़ कस्टमर्स भी इंक्रीज़ हो रहे होते हैं। ज़ाहिर है हमसे धागा या फाइबर तो इतना ज़्यादा नहीं ख़रीद रहा होगा, लेकिन गारमेंट नॉर्मल लोग ख़रीद लेते हैं, वो ऑब्वियसली उसे कंज्यूम किया जा सकता है, ठीक है। तो फिनिश फैब्रिक को हम लोग गारमेंट में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरह से कोई चीज़ नहीं लिखी है क्योंकि गारमेंट manufacturing के अंदर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस होते हैं जो कि गारमेंट टू गारमेंट भी वेरी कर रहे होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हमारे पास अवेलेबल होती हैं। उम्मीद है आपको यहाँ तक की चीज़ समझ में आ गई होगी। अब एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ज़रा समझते हैं हम यहाँ पे कि ये हमने डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स देखे और उन प्रोडक्ट की इंटर कन्वर्जन के लिए कौन-कौन से प्रोसेस हो रहे होते हैं वो भी हमने देखा।
इस कंप्लीट टेक्सटाइल के ओवरव्यू के अंदर हमने अपना बिजनेस रिलेटेड माइंडसेट भी डेवलप करना होता है। किस तरीके से अगर हमने कल को बिजनेस स्टार्ट करना है तो हमें कुछ बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। जैसे जैसे हम लोग नीचे की तरफ जाते जा रहे हैं हमारी इन्वेस्टमेंट कम होती जा रही है और हमारा प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज़ होता जा रहा है। जितना इनिशियल स्टेज का प्रोडक्ट होगा उसके ऊपर प्रोसेस करना उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होगा, स्पेस भी ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी, इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी। मतलब अगर मैं मोनोमर को पॉलीमर में कन्वर्ट करने का प्रोसेस कर रहा हूँ तो उसके लिए मुझे स्पेस भी ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी, ज़्यादा टेक्निकल वर्कर्स रिक्वायर्ड होंगे, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होगी, ठीक है। वहीं पर अगर मैं गारमेंट बनाना चाह रहा हूँ तो गारमेंट manufacturing के लिए कंपैरेटिवली मेरी इन्वेस्टमेंट रिड्यूस हो जाएगी। मुझे सिर्फ और सिर्फ एक स्टिचिंग मशीन ख़रीदनी होगी, फैब्रिक ख़रीदना होगा और कन्वर्ट करके दे देना होगा, ठीक है। तो कंपैरेटिवली हमारे पास इन्वेस्टमेंट जितना ज़्यादा वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होगा उसके लिहाज से इन्वेस्टमेंट उस पर कम लगेगी, उसके लिए स्पेस भी कम ऑक्यूपाइड होगी, ठीक है। इन्वेंट्री की भी इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब वहीं पर अगर मैं बात करूँ प्रॉफिट, ये याद रखिएगा जितना ज़्यादा वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होगा उसमें प्रॉफिट मार्जिन भी आपको ज़्यादा मिलेगा। मार्केट साइज़ की अगर हम बात करते हैं तो इसको भी ज़रा समझें। हमारे पास जितना इनिशियल प्रोडक्ट होगा, सपोज़ पॉलीमर बना रहा हूँ मैं, पॉलिएस्टर मैंने बना लिया, नॉर्मल कस्टमर्स को, नॉर्मल लोगों को तो आप पॉलिएस्टर नहीं बेच सकते ना, ज़ाहिर है वो तो एक पॉलिएस्टर के कपड़े ख़रीदना पसंद करेंगे या गारमेंट ख़रीदना पसंद करेंगे। उनको अगर मैं पॉलिएस्टर का प्लास्टिक बेचना शुरू करूँ वो उनको फर्दर प्रोसेस नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अगर मैं गारमेंट बेचना शुरू करूँगा तो वो उसके लिए कस्टमर कस्टमर केटर करना मेरे लिए कंपैरेटिवली आसान होगा। ज़ाहिर है जितना इनिशियल प्रोडक्ट होगा हमारे पास उसके लिए मेरे पास नॉर्मल कंज्यूमर नहीं आएगा, उसके लिए मुझे कंपनीज़ को डिफरेंट डिफरेंट बड़े बड़े बिजनेसेस को ऑर्डर देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम लेकर आ जाते हैं अगली बात की तरफ। मार्केटिंग की हमारे पास दो तरह की स्ट्रेटजीज़ होती हैं, बी टू बी और बी टू सी, मतलब बिजनेस टू बिजनेस या फिर बिजनेस टू कंज्यूमर। सपोज़ मैं एक फ़ाइबर बना रहा हूँ, वो फाइबर बना के मैं किसी भी नॉर्मल दुकान पर नहीं बेच सकता क्योंकि वो फाइबर को फैब्रिक में कन्वर्ट करना आम लोगों के बस की बात नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर मैं फाइबर बना रहा हूँ तो मैं एक स्पिनिंग मिल को बेच सकता हूँ, ठीक है। तो ये जो मेरे पास स्पिनिंग मिल होगा वो भी एक बिजनेस होगा और मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, मैं भी एक तरह का बिजनेस ही चला रहा हूँ, तो ये बिजनेस टू बिजनेस डीलिंग है। इसके अंदर ज़ाहिर है दोनों पार्टीज़ कैसी होती हैं, टेक्निकली स्ट्रांग होती हैं, तो आपको इतना ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन नहीं मिल रहा होता है पर पीस या पर यूनिट आपके पास प्रॉफिट मार्जिन कंपैरेटिवली कम होगा। लेकिन जब आप कोई गारमेंट बना लेते हो, हाईली वैल्यू एडेड प्रोडक्ट बना लेते हो, तो उसको आप नॉर्मल दुकानों पर भी बेच सकते हो, ठीक है। मतलब अगर मुझे एक गारमेंट बना रहा हूँ किसी भी तरह की, मैं टी शर्ट्स बना के बेच रहा हूँ तो नॉर्मल लोगों को तो नहीं पता कि उसकी manufacturing के अंदर कितनी कॉस्ट आई है। तो मैं बी टू बी करने की बजाय B to C business to consumer की अप्रोच की तरफ जाऊँगा। ज़ाहिर है यहाँ पर मुझे प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ बिज़नेस टू बिज़नेस भी हो सकती है। सपोज़ अगर लेवाइस किसी इंडस्ट्री को ऑर्डर दे रहा है एक लाख पैंट्स बनाने का, तो वो क्या होगा बेसिकली, वो बिज़नेस टू बिज़नेस अप्रोच होगी, क्योंकि लेवाइस भी एक ब्रांड है और वो कंपनी मैन्युफैक्चरर है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूँ कि लेवाइस आगे अपनी रिटेल की शॉप्स के ऊपर नॉर्मल लोगों को बेच रहा है, तो वो क्या कर रहा है, बी टू सी अप्रोच की तरफ जा रहा है, ठीक है, जहाँ पर उसे प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है। अगर हमने प्रॉफिट मार्जिन और ज़्यादा इंक्रीज़ करना है तो हम लोकल मार्केट की बजाय इंटरनेशनल मार्केट को फोकस करेंगे, मतलब हमें अपना प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। ये याद रखिएगा कि आप जितना ज़्यादा वैल्यू एडेड प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करेंगे आपकी इकॉनमी राइज होगी, और जितना low value added product export करेंगे उतनी आपकी इकॉनमी डाउन होगी, ये याद रखिएगा। तो इसी वजह से दूसरी कंट्रीज़ क्या होती जा रही हैं, आगे बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि वो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स के ऊपर काम कर रही हैं। हम आज भी कॉटन के टॉप एक्सपोर्टर्स के अंदर आने पे फ़ख्र महसूस करते हैं, हालांकि वो फाइबर है, वो इतना ज़्यादा वैल्यू एडेड प्रोडक्ट नहीं है। बजाय इसके कि अगर हम गारमेंट के अंदर टॉप एक्सपोर्टर्स बन जाएं तो उस लिहाज से हमारी कंट्री को भी ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि हम लोग एक तरीके से महंगा प्रोडक्ट बेच रहे हैं और सस्ता प्रोडक्ट इंपोर्ट करना चाहिए। हमें फ़ाइबर दूसरी कंट्रीज़ से इंपोर्ट करना चाहिए क्योंकि वो एक लो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट है। तो यहाँ तक की चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली। ये ओवरव्यू ऑफ TEXTILE था, उम्मीद है आप लोगों को समझ आया होगा। लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और आगे की वीडियोस भी हैं उनको भी देखिएगा ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं।